ऋषभ के हाथ पकड़ने का कारण माही को समझ नहीं आया। वो ऋषभ की तरफ सांवलिया नज़रों से देखने लगी। ऋषभ ने एक झटके से माही को अपने पास खींचा। माही संभाल नहीं पाए और सीधा ऋषभ के सीने से जा लगी। सीने से लगने की वजह से उसकी नाक पर चोट लग गई। वो बोली, ये क्या कर रहे हैं आप? ऋषभ माही के बालों को उसके कान के पीछे करते हुए बोला, स्वीट हार्ट, मैंने तुम्हारे लिए ड्रेस का इंतजाम किया, अब उसकी पेमेंट कौन करेगा? ऋषभ को माही ऋषभ को घूरते हुए बोली, पेमेंट कैसी पेमेंट? ऋषभ बोला, स्वीट हार्ट, जो तुम अभी लेकर जा रही हो न उसकी पेमेंट। माही अपनी ड्रेस ऊपर करते हुए बोली, इसकी? ऋषभ ने हाँ में सर हिलाया। माही बोली, मैं आपको इसकी पेमेंट क्यों करूँ, आप पति है मेरे। ऋषभ बोला, पति हूँ तो क्या, पेमेंट तो तुम्हें करनी ही होगी। माही को ज़्यादा बहस करने का मन नहीं था। वो बोली, ठीक है, नहा कर आने दो, मैं पेमेंट कर दूंगी। ऋषभ बोला, नहीं स्वीट हार्ट, पहले पेमेंट करो फिर नहाने जाना। माही ऋषभ की बातों से इरिटेट हो रही थी, इसलिए उसने अपने पर्स से कार्ड निकाला और ऋषभ के हाथों पर रखते हुए गुस्से में बोली, ये लीजिए, जितना अमाउंट निकलना है निकाल लेना। ऋषभ माही को इतने गुस्से में देख बोला, स्वीट हार्ट, मुझे ये पेमेंट नहीं चाहिए। माही जो जाने को मुड़ी थी वो वापस ऋषभ की तरफ मुड़ बोली, तो आपको अब कौन सी पेमेंट चाहिए? ऋषभ ने एक झटके से माही को अपने करीब खींचा और उसके मुलायम होठों पर अपने सख्त लिप्स रख दिए और बहुत हार्डली किस करने लगा। ऋषभ के हार्डली किस करने से माही की सांसें उखड़ रही थी। वो ऋषभ को ढाका देने लगी, पर ऋषभ जैसे को वो हिला तक नहीं पाए। हार मानकर उसने ऋषभ के पैर पर जोर से मारा, जिससे ऋषभ ने उसे छोड़ दिया। ऋषभ के अलग होते हैं माही जोर जोर से सांसें लेने लगी। धीरे धीरे उसकी चेस्ट ऊपर नीचे होने लगी। ऋषभ ने उसको देखा, फिर पूछा, क्या हुआ, तुमने मुझे लात क्यों मारी? माही ने ऋषभ को घूरते हुए बोला, आप इतनी देर से जो मुझे छोड़ नहीं रहे थे, इसकी वजह से मुझे आपको मानना पड़ा। ऋषभ बोला, अच्छा ठीक है, अब तुम जाओ, रेडी हो जाओ, हमें दिल्ली के लिए वापस निकलना है। माही ने हाँ में सिर हिलाया और वॉशरूम में चली गई। रेडी होने आधे घंटे बाद दोनों रेडी होकर अपने प्लेन में बैठकर दिल्ली के लिए निकल गए। दोनों अभी प्लेन में बैठे हुए थे और बाहर के नज़ारे का मजा ले रहे थे। तभी ऋषभ के फ़ोन पर एक मैसेज आया। ऋषभ ने अपना फ़ोन खोला और मैसेज पढ़ा। मैसेज को देखकर उसके चेहरे पर एक डेविल स्माइल आ गई। माही ने वो स्माइल नोटिस कर ली। वो ऋषभ से पूछी, क्या हुए, आप स्माइल क्यों कर रहे हैं? ऋषभ माही का सवाल सुन सकपका गया और बोला, कुछ तो नहीं, वो एक जोक पढ़ लिया था इसलिए हंसी आ रही थी। माही को समझ आ गया था ऋषभ कुछ उससे छुपा रहा है। वो बोली, आप कब से जोक पढ़ने लग गए? अच्छा अगर जोक है तो मुझे भी दिखाओ, मुझे भी जोक पसंद है।
माही ऋषभ की तरफ झुकी और ऋषभ का फ़ोन लेने लगी। ऋषभ अपना फ़ोन फट से अपनी पॉकेट में डालते हुए बोला, स्वीटहार्ट ये सब छोड़ो, ये बताओ अब तुम ठीक हो? माही ऋषभ को देख बोली, मुझे क्या हुआ है? ऋषभ बोला, स्वीटहार्ट मेरा मतलब है कल की वजह से। वो इतना बोल के चुप हो गया और माही को देखने लगा। माही जो अभी खुश लग रही थी वो कल की बातें याद करने लगी। ऋषभ खुद माही को कल की याद नहीं दिलाना चाहता था, पर बात घूमने के लिए उससे ये सब करना पड़ा, क्योंकि अगर माही ने मैसेज पढ़ लिया होता तो बवाल हो जाता। कई घंटों के सफ़र के बाद ऋषभ का प्लेन दिल्ली लैंड हुए। वहां पहले से अक्षत, कोमल और ऋषभ की सिक्योरिटी मौजूद थी। ऋषभ ने सबको एक नज़र देखा, फिर जाके अपनी गोल्डन रोल्स रॉयस में बैठ गया। माही भी उसके बगल में आके बैठ गई। अक्षत ड्राइविंग सीट पे आके बैठ गया और कोमल उसके बगल वाली सीट पे। अक्षत ने कार स्टार्ट की और दिल्ली के सड़कों पे भगा दी। वो कार चलते हुए बोला, ऋषु मिस्टर वालिया तुझसे मिलना चाहते हैं। ऋषभ बोला, क्यों, कोई प्रॉब्लम? अक्षत बोला, वो तो मुझे भी नहीं पता, पर उनका कहना है कि बहुत ज़रूरी बात है जो सिर्फ वो तेरे से ही कर सकते हैं। ऋषभ ने हाँ में सर हिलाया और बोला, पहले घर चलो फिर वहीं से हम वालिया जी से मिलने चलेंगे। अक्षत ने वैसा ही किया। उसने गाड़ी घर की तरफ मोड़ ली। ऋषभ की कार के पीछे उसकी गाड़ियों का काफिला चल रहा, जैसे देखकर ऐसा लग रहा था कि किसी बड़े पॉलिटिशियन की गाड़ियां को काफिला जा रहा हो। अक्षत कार सीधा पैलेस में ले गया और जाके सीधे गेट पर रोक दी। कार रुकते ही एक बॉडीगार्ड जल्दी से आके ऋषभ के साइड का गेट खोला और दूसरे बॉडीगार्ड ने माही के साइड का गेट खोला। माही का मुंह पूरे रास्ते लटका हुआ था। ये बात कोमल ने और अक्षत ने दोनों ने नोटिस कर ली थी। कोमल माही के पास गई और बोली, क्या हुआ माही, तू इतनी उदास क्यों है? माही बोली, कुछ नहीं यो, बस सर में थोड़ा दर्द है। अक्षत बोला, माही तुम ठीक तो हो ना? माही ने हाँ में सर हिला दिया। अक्षत ने आगे कुछ पूछना ठीक नहीं समझा, क्योंकि वो भी जानता था माही किस बात से अपसेट हो सकती है। कोमल ने माही को सही से पकड़ा और अंदर लेके जाने लगी। अंदर गीता जी, महेश जी पहले से सोफे पर बैठकर ऋषभ, निशा और रजनी की पुरानी पिक्स देख रहे थे। जैसे ही चारों अंदर घुसे, गीता जी की नज़र माही पर पड़ी और माही की हालत कुछ सही नहीं लग रही थी। गीता जी अपनी जगह से उठी और माही के पास आ बोली, बेटा क्या हुआ, सब ठीक तो है ना? इसका जवाब ऋषभ ने दिया, मोम सब ठीक, माही नबास थोड़ा थक गई है इसलिए वो थोड़ी सी थकी थकी लग रही है। गीता जी ने भी आगे कुछ नहीं पूछा और सबसे बोली, तुम सब जाके फ्रेश हो जाओ, मैं लंच लगा देती हूँ। सबने हाँ में सर हिलाया, पर ऋषभ और अक्षत बोले, मोम मुझे अभी कुछ जरूरी काम से बाहर जान है इसलिए मैं आके ही खाना खाऊंगा। पर गीता जी ने ऋषभ की एक नहीं सुनी और जबरदस्ती खाने के लिए बैठा दिया।
सब चुपचाप बैठकर खाना खा रहे थे। तभी माही का मन बहुत अजीब सा होने लगा। वो अपने चेयर से उठी और एक्सक्यूज मी बोल के दौड़कर अपने रूम में भागी। उसको ऐसे भागता देता किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। ऋषभ माही के पीछे जा ही रहा था कि गीता जी बोली, बेटा तू लंच कर, मैं देख कर आती हूँ। ऋषभ भी बिना कुछ कहे गीता जी की बात मान गया। गीता जी उठी और माही के कमरे की तरफ जाने लगी। तभी कोमल बोली, आंटी मैं भी चलती हूँ, मेरा लंच हो गया। गीता जी ने भी हाँ में सर हिलाया और दोनों माही के कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में माही दौड़ते हुए सीधे वॉशरूम में घुस गई। उसका मन बहुत अजीब सा हो रहा था। तभी उसे उल्टियाँ आने लगी। कई बार उल्टियाँ करने के बाद उसे थोड़ा अच्छा लगा। वहीं माही के उल्टी की आवाज़ सुन कोमल और गीता जी जल्दी से माही के कमरे में आए थे। तब उन्होंने माही को उल्टी करते देख वॉशरूम के गेट पर ही रुक गए। माही उल्टी कर गेट की तरफ देखा तो वहाँ कोमल और गीता जी खड़े हो मुस्कुरा रहे थे। माही को समझ नहीं आ रहा था दोनों लोगों को हुआ क्या। उसने अपना मुंह साफ किया और वॉशरूम से बाहर आई। गीता जी बोली, बेटा अब कैसा लग रहा है? माही धीरे से बोली, मम्मी अभी ठीक है। फिर थोड़ा रुक बोली, मम्मी आप लोग मुझे देखकर मुस्कुरा क्यों रहे थे? गीता जी फिर मुस्कुराने लगी और बोली, बेटा मुस्कुराने की बात ही है। माही को कुछ समझ नहीं आ रहा था गीता जी की बातों का मतलब। वो कोमल की तरफ देखी कि वो समझा दे और कोमल अलग ही मुस्कुरा रही थी। माही इरिटेट हो बोली, आप लोग सीधे सीधे बताएंगे बात क्या है? कोमल माही को शांत करते हुई बोली, माही इतना गुस्सा ठीक नहीं है, रुक एक मिनट। वो बाहर गई और अपने कमरे से प्रेगनेंसी किट लेकर आए और माही को देते हुई बोली, जा जाके चेक कर। माही को अब समझ आया कि ये दोनों इतना मुस्कुरा क्यों रहे थे। वो बोली, ऐसा कुछ नहीं, बस नॉर्मल वॉमिटिंग हुई है। कोमल बोली, कोई नहीं, पर फिर भी एक बार चेक कर ले, कंफर्मेशन मिल जाएगी। माही ने भी ज़्यादा बहस नहीं की और अंदर जा चेक किया। बाहर कोमल और गीता जी बड़े एक्साइटेड थे जानने के लिए कि माही प्रेग्नेंट है या नहीं। थोड़ी देर बाद माही अपनी किट ले बाहर आए और बोली, देखा मैंने कहा था न, वैसा कुछ नहीं है, बस नॉर्मल वॉमिटिंग हो रही है। माही की बात सुन कोमल और गीता जी दोनों उदास हो गए। कोमल बोली, दिखा मुझे। माही ने किट कोमल के हाथ में दे दिया। कोमल किट में डबल लाइन देख बोली, माही तुझे किट देखना आता है? माही बोली, नहीं। कोमल अपने सर पर हाथ पटक बोली, अबे पागल, तू सच में प्रेग्नेंट है। गीता जी ये सुन इतनी खुश हुई कि वो माही को अपने गले से लगा ली। वही माही को समझ नहीं आ रहा था वो प्रेग्नेंट कैसे हो गई, क्योंकि ऋषभ और वो जब भी इंटीमेट होते थे तो वो हमेशा प्रोटेक्शन यूज़ करते थे। गीता जी ने माही को बेड पर बैठिया और सब कुछ समझाने लगी कि उसे क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा, भरी सामान नहीं उठना होगा, मतलब सब कुछ। वही माही चुपचाप उनकी बातें सुन रही थी और अपनी गर्दन हाँ में हिला रही थी। सब कुछ समझा गीता जी माही को नीचे लेकर गई और डाइनिंग तबेला पर बैठा दिया। ऋषभ माही से बोला, माही क्या हुआ था? इसका जवाब गीता जी ने दिया। वो बोली, मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ।
ऋषभ बोला, बोलो मोम। गीता जी माही के सर पर हाथ फेरते हुए बोली, बेटा मैं दादी बनने वाली हूँ। ऋषभ नॉर्मल बोला, दादी बनने वाली है, कॉन्ग्रेट्स मोम। इतना बोलते बोलते उसे ध्यान आया कि उसकी माँ ने क्या बोला। ऋषभ आंखें फाड़ बोला, क्या बोला मोम? तुम दादी बनने वाली हो मतलब मैं डैड। ऋषभ की खुशी का ठीकना नहीं था। गीता जी हाँ में सर हिलाते हुई बोला, हाँ। सब ये सब बातें कर रहे थे, वहीं माही को बहुत शर्म आ रही थी। वो अपनी गर्दन नीचे कर चुपचाप बस सबकी बातें सुन रही थी। फिर महेश जी को देख बोली, आप दादा बनने वाले हैं। महेश जी ये बात सुनकर खुश थे। उन्होंने माही को अपने हाथ में पहनी एक रिंग देते हुए बोले, बेटा ये मेरी तरफ से मुझे इतना अच्छा तोहफा देने के लिए। माही ने वो रिंग नहीं ली, पर महेश जी के फोर्स करने पे आखिरकार उसने ले ही ली। फिर सबने अपना अपना लंच किया और अपने अपना काम करने लगे। वहीं ऋषभ माही को चलने तक नहीं दे रहा था। उसने उसे अपनी गोद में उठा और कमरे में ले गया। वहां जाके उसने उसे कुछ खाने के लिए फल दिए और एक गीता जी को माही का ध्यान रखने को बोलकर वो और अक्षत बाहर निकल गए। उसके बाहर जाते ही माही ने कोमल को फ़ोन करके बुलाया। थोड़ी देर बाद कोमल माही के रूम के बाहर आके नोक किया। माही ने कमिंग बोला। कोमल अंदर आए और माही के सामने खड़ी हो गई। माही ने एक बार कोमल को देखा, फिर बोला, रोनित को बोल दो अब से मैं अपना सारा काम यहीं से देखूंगी और रीज़न किसी को अभी पता नहीं लगना चाहिए। कोमल ने एक्टिंग करते हुई बोली, जी बॉस, जैसा आप बोले वैसे आप अभी कौन सा बेस पर जाके काम करती हो? माही कोमल का टोट समझ रही थी। वो बोली, कोमल कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा। कोमल अपने मुंह पर उंगली रख इशारे में बोली, अब बस। माही बोली, अब जा, मुझे नींद आ रही है, सोना है मुझे। कोमल माही की बात सुन सर पिट लिया और बोली, अबे तू प्रेग्नेंट है, इसका मतलब ये नहीं कि तू दिन भर बस सोती रहे, चुपचाप उठकर अपना काम कर ले। माही अगड़ाया लेते हुई बोली, अरे यो थोड़ा सो लेती हूँ फिर काम कर लूँगी। कोमल माही के साइड तबेला से उसका लैपटॉप उठा देते हुई बोली, ये पकड़ और आज एक डिलीवरी आई है, उसकी डिटेल देख ले और खबरदार सोई तो। माही रोने जैसा मुंह बना बोली, कितनी बुरी है तू, एक बच्चे को सुकून से सोने भी नहीं देती। कोमल एक आईब्रो ऊपर कर बोली, यहाँ बच्चा कौन है भाई? माही अपनी तरफ उंगली कर दी जैसे बोल रही हो मैं और कौन। कोमल बोली, बेटा बड़ी गलत फहमी है आपकी कि आप बच्ची हो, अब चुपचाप काम कर, मैं जा रही हूँ, मुझे कुछ काम है। माही उसे जाता देख बोली, कौन सा काम है भाई जो हमें नहीं पता? कोमल बोली, है ना काम, अब तू काम कर। वो इतना बोल के रूम से चली गई। माही ने अपना लैपटॉप उठा और उसे देखने लगी। देखते देखते उसे कब नींद आ गई उसे पता ही नहीं चला। वहीं बाहर कार में ऋषभ पैसेंजर सीट पर बैठा हुआ था और अक्षत कार ड्राइव कर रहा था। अक्षत ऋषभ को चुपचाप बैठा देख बोला, ऋषु कोई बात है क्या जो तुझे परेशान कर रही है?
ऋषभ बोली नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बस ऐसे ही। फिर बात को घुमाते हुई बोला मेरा छोड़, तू ये बता तेरी और कोमल की गाड़ी कहाँ तक पहुंची। अक्षत बोला कहाँ तक क्या, हम बस डेट देख रहे हैं शादी की। फिर थोड़ा सीरियस हो बोला अब बात मत घुमा, सीधे सीधे बता क्या बात है जो तू आज इतना शांत शांत लग रहा है। ऋषभ को समझ आ गया था अक्षत बिना बात जाने शांत नहीं बैठेगा। ऋषभ ने एक गहरी सांस ली और बताना शुरू किया। वो बोला भाई मैं इस बात से परेशान हूँ कि माही प्रेग्नेंट है। अक्षत बोला हाँ तो इसमें परेशानी क्या है। ऋषभ बोला पूरी बात तो सुन ले। अक्षत बोला हाँ बोल। ऋषभ आगे बोला भाई प्रॉब्लम ये ही कि माही मुझसे कुछ छुपा रही है, मैं जब भी जाता हूँ वो अपने लैपटॉप को बंद कर देती है, कहीं उसके मन में कोई और। तो वो इतना ही बोल पाया होगा कि ऋषभ ने कार साइड कर जोर से ब्रेक मार बोला ऋषु तू पागल हो गया है क्या, तू अपनी बीवी पे साक कर रहा है जबकि वो तेरे बच्चे की माँ बनने वाली है। ऋषभ बोला भाई मैं साक नहीं कर रहा, पर मेरे दिमाग से ये बात जा ही नहीं रही कि माही मुझसे कुछ छुपा रही है। अक्षत बोला ऋषु देख तू बिन बात की चीज़ को सोच रहा है जो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैंने तेरे लिए माही की आंखों में वो प्यार देखा है जो बहुत कम लोगों में दिखता है, और रही बात कुछ छुपाने की तो शायद हो सकता है कुछ ऐसा हो जो माही अभी नहीं दिखा सकती है, बाद में दिखा दे, तू बस वेट कर। ऋषभ को भी अक्षत की बात सही लगी। उसने हाँ में सर हिलाते हुई बोला ठीक है, है जैसा तू बोल रहा है वैसे ही करेंगे, अब जल्दी चल वरना वालिया जी कहीं गुस्सा ना हो जाए। अक्षत ने भी कार स्टार्ट की और वालिया भवन की तरफ चल दिया। थोड़ी देर बाद दोनों वालिया भवन पहुंचे तो मिस्टर वालिया जी पहले से ही दोनों के वेलकम के लिए गेट पर खड़े थे। अक्षत के कार रोकते ही एक बॉडीगार्ड ने आके ऋषभ की साइड के गेट खोला। ऋषभ अपनी कार से उतरा और हाथ जोड़ते हुई वालिया जी को नमस्ते बोला। वालिया जी ने भी हाथ जोड़ के ऋषभ को नमस्ते किया और दोनों को अंदर आने को बोला। दोनों मिस्टर वालिया जी के साथ अंदर गए और सोफे पर बैठ गए। ऋषभ किसी को ना देख अपना मास्क हटा बोला तो वालिया जी बताए अपने मुझे क्यों बुलाया था। वालिया जी बोले पहले कुछ खा पी तो लो फिर मैं बताता हूँ। ऋषभ बोला सर मेरे पे ज़्यादा टाइम नहीं है, मेरी वाइफ प्रेग्नेंट है, मुझे उसके पास जाना है। वालिया बोले कॉन्ग्रेट्स ऋषभ। ऋषभ ने भी शांति से विश को एक्सेप्ट किया। वालिया जी बोला ऋषभ मैंने आपको यहाँ इसलिए बुलाया है क्योंकि मैं ये शादी पोस्टपोन करना चाहता हूँ। ऋषभ बोला कोई खास रीज़न मिस्टर वालिया जी जो आप ऐसा डिसीशन लेना चाहते हैं, क्योंकि आपको भी पता है आपके इस डिसीशन से बहुत लोग इफेक्ट होंगे। वालिया जी बोले ऋषभ मैंने सब कुछ सोच समझ कर ही किया है, बट अभी शादी पोस्टपोन करना जरूरी है वरना लड़का लड़की दोनों की जान को खतरा है। ऋषभ थोड़ा कंफ्यूज होते हुए बोला मतलब कैसे लड़का लड़की की जान को कैसे खतरा।
वालिया जी बोले, मैं कुछ दिन पहले अपने खानदानी पंडित के यहाँ गया था, उन्होंने ने बताया कि लड़के के ऊपर कोई दोष है और ये दोष अभी एक साल तक रहने वाला है। अगर इस दोष में किसी लड़की से शादी हुई तो वो भी उस दोष की भागीदार होंगी और दोनों की जान को खतरा हो सकता है। ऋषभ को सारी बातें समझ आ गई कि वालिया जी क्यों अभी शादी नहीं करवाना चाहते थे। असल में ऋषभ को इन सब चीज़ों पे बिल्कुल भरोसा नहीं था, पर किसी के इमोशन की कदर करना उसे आता था, इसलिए ऋषभ भी शादी पोस्टपोन करने के लिए मान गया। ऋषभ बोला, आपको ये सब बात तो मेरे डैड से करनी चाहिए थी न, आपने मुझे क्यों बुलाया? वालिया जी बोले, ऋषभ मैं करना तो आपके डैड से बात चाहता था, पर डर था अगर वो कुछ उल्टा पुल्टा समझ लेते तो गड़बड़ हो जाती, इसलिए मैंने तुम्हें बुलवाया। ऋषभ ने हमें सिर्फ हिलिया और बोला, अच्छा ठीक है सर, फिर हम चलते हैं। मिस्टर वालिया बोले, अरे इतनी जल्दी कहाँ जाना है, थोड़ी देर बैठो, कुछ खा पी कर जाना। कोष्टक। ऋषभ बोला, नहीं सर, अभी लेट कभी फुर्सत से मिलता हूँ। वालिया जी ने भी आहे ज़्यादा कुछ नहीं रोका। ऋषभ वालिया जी से आज्ञा ले अक्षत के साथ बाहर निकल गया। मिस्टर वालिया भी उन्हें गेट तक छोड़ने आए थे। दोनों अपनी कार में बैठकर वापस घर के लिए निकल गए। रास्ते में अक्षत ऋषभ से बोला, ऋषु एक बात बोलूं, बुरा मत मानियो। ऋषभ बोला, कैसी बात कर रहा है भाई, तेरी बात का कौन बुरा मानेगा। अक्षत बोला, ऋषु तुझे क्या लग रहा था वालिया सच बोल रहा था? ऋषभ भी एक स्माइल करते हुए बोला, नहीं। अक्षत बोला, जब तुझे सब पता चल गया था तो फिर तूने कुछ बोला क्यों नहीं? रिसान विंडो खोल बाहर देखते हुए बोला, क्योंकि उस वक्त कुछ ना बोलना ही ठीक था। अक्षत बोला, भाई मुझे तो कुछ बहुत बड़ी गड़बड़ लग रही है, तू देख ले कि आगे क्या करना है, निशा की शादी करनी है इनसे या नहीं। ऋषभ बाहर देखते हुए ही बोला, हम हम। दोनों गाड़ी में चुपचाप बैठे थे क्योंकि दोनों की दिमाग में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा था। अक्षत तो निशा की शादी के बारे में सोच रहा था, वहीं ऋषभ सोच रहा था कि सबसे छुपाकर एजेंट अड़तीस से कैसे मिलने जाए। कोष्टक। सोचते समझते दोनों घर पहुंचे। ऋषभ अपनी कार से उठता और सीधा अपने रूम में गया। जैसे ही वो रूम में इंटर हुआ उसे किसी लड़के की आवाज़ सुनाई दी। ऋषभ गेट के साइड में छुपकर सुनने की कोशिश करने लगा, पर उसे कोई भी आवाज़ सही से सुनाई नहीं दे रही थी। वो अंदर घुसते हुए जोर से बोला, स्वीटहार्ट में आ गया। ऋषभ की आवाज़ सुन माही ने हड़बड़ी में लैपटॉप बंद किया। ये सब ऋषभ ने देख लिए और आज उसने डिसाइड किया कि वो माही से सारी बातें क्लियर करेगा। वो सीधा माही के पास गया और बगल में बैठ गया और माही को देखने लगा। माही ऋषभ को ऐसा देखता देख हकलाते हुए बोली, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं, मेरी चेहरे पे कुछ लगा है क्या? ऋषभ बोला, नहीं लगा तो नहीं है, मैं तो बस ये देख रहा हूँ तुम मुझसे ऐसा क्या और क्यों छुपाना चाहती हो जो अगर मैं जान गया तो बहुत दिक्कत हो जाएगी।
माही अपनी चोरी पकड़ी जाती सुन अपने आप को डिफेंड करते हुए बोली, मैंने मैंने कुछ नहीं छुपाया आपसे, आपको पक्का कोई गलत फहमी हुई होगी। इतना बोल के माही बेड से उठने लगी। ऋषभ उसे उठता देख बोला, स्वीटहार्ट अगर आज तुम बिना कुछ बोले चली गई तो कल हो सकता है हमारे बीच दूरियां आ जाए। माही अपना हाथ छुड़ाते हुई बोली, देखो ऐसा कुछ नहीं है जिससे हमारे बीच दूरियां आ जाए। कोष्टक। ऋषभ उसका हाथ छोड़ दिया, फिर बोला, ठीक है जैसा तुम बोल रही हो तो वही होगा, पर मैंने किसी आदमी की आवाज़ सुनी थी, उसका कुछ बताना चाहोगी? माही को समझ आया कि ऋषभ के दिमाग में क्या खिचड़ी पाक रहे हैं। वो बोली, देखो जैसा आप सोच रहे हो वैसे कुछ भी नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ आपकी हूँ, मेरे मन में दूसरा कोई आज तक नहीं आया ना ही आएगा। ऋषभ माही की बात सुन संतुष्ट नहीं हुआ, पर उसने ज़्यादा पूछना सही नहीं समझा क्योंकि सबकी अपनी प्राइवेसी होती, इसलिए उसने बात को जाने दिया। माही सब बोल के वहाँ से चली गई और ऋषभ भी थोड़ा सोचा, फिर उठकर वो भी अपने काम में लग गया। रात का वक्त, दोनों अपना अपना काम कर रहे थे, तभी उनके गेट पर किसी ने नोक किया। ऋषभ ने जाके गेट खोला तो सामने एक मैड नज़ारे झुकाकर खड़ी थी। वो वैसे ही बोली, सर बड़ी मेम आपको बुला रही है। ऋषभ को पहले तो बहुत गुस्सा आया कि बिना उसकी परमिशन के कोई उसके सामने कैसे आ सकता है, पर जब अपनी माँ का जीकर सुना तो वो शांत हो गया और बोला, तुम चलो हम आते हैं। ऋषभ इतना बोल के अंदर से गेट बंद कर लिया और माही के सामने आ खड़ा हो बोला, स्वीटहार्ट माँ खाने के लिए बुला रही है। कोष्टक। माही बोली, मुझे भी बहुत भूख लग रही है, जल्दी चलो। वो फटाफट उठने लगी, तभी ऋषभ जल्दी से उसके पास आया और उसको अपनी गोद में उठा लिए। माही को समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है। वो बोली, ये आप क्या कर रहे हैं? ऋषभ माही के हल्की सी किस करते हुए बोला, स्वीटहार्ट भूल गई तुम अब माँ बनने वाली हो तो फालतू की मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। माही ऋषभ की बात सुन स्माइल करने लगी और उसके गले में हाथ डाल उसे देखने लगी। ऋषभ उसे सीधा नीचे ले गया। नीचे सब ऋषभ और माही का ही इंतजार कर रहे थे, तभी उन्हें सीढ़ियों से नीचे उतारते हुए ऋषभ दिखाई दिया जो माही को गोद में उठाकर ला रहा था। गीता जी को लगा कि माही के पैरों में कोई दिक्कत हो गई है। वो अपनी चेयर से उठी और जल्दी से ऋषभ के पास गई और बोली, क्या हुए बहू को? ऋषभ बोला, कुछ भी तो नहीं हुआ माँ, माही को मैं कुछ थोड़ी नहीं होने दूंगा। गीता जी बोली, तो फिर तू इसे गोद में क्यों उठा कर ला रहा है? ऋषभ बोला, माँ अगर ये पैदल चलेगी तो मेरे बच्चे को कोई दिक्कत होने लग गई तो। ऋषभ की बात सुन गीता जी ने सर पिट लिया और बोली, ऋषभ माही पैदल चलेगी तक उसे कोई दिक्कत नहीं होगी, बल्कि उसकी हेल्थ अच्छी रहेगी। इतना समझने के बाद भी ऋषभ को कुछ नहीं समझ आया। वो माही को वैसे ही गोद में लिए हुए ही चेयर तक ले गया और बड़े आराम से उसे बैठा दिया। ऋषभ की हरकत देखकर कोई हैरान था तो कोई हंस रहा था। अक्षत हंसते हुए बोला, जोरू का गुलाम आ गया। ऋषभ अक्षत की बात सुन उसे एक बार घुरा। जैसे ही ऋषभ की नज़रें अक्षत पर पड़ी वो एकदम चुप हो गया।
फिर ऋषभ भी अपनी चेयर पर आके बैठ गया। उसके बैठते ही गीता जी भी आके उसके साथ बैठ गई। सबने अपना अपना डिनर कर अपने रूम में सोने चले गए। वही ऋषभ माही को उसके कमरे में छोड़कर टेरेस पर चला गया। माही ने पूछा भी कि वो कहाँ जा रहा है, पर ऋषभ ने बात घुमा दिया और बोला उसे अच्छा नहीं लग रहा, इसलिए वो टेरेस पे जाके थोड़ी फ्रेश हवा लेना चाहता है। माही को ऋषभ की बात पे भरोसा तो नहीं हो रहा था, पर उसने आगे कुछ नहीं पूछा और चुपचाप एक बुक ले पढ़ने लगी। ऋषभ भी माही को छोड़ टेरेस पे गया और अपना फ़ोन निकल घूमने लगा। घुमाते घुमाते उसने एजेंट अड़तीस को फ़ोन लगा दिया। तीन माइनस चार रिंग में ही एजेंट अड़तीस ने फ़ोन पिक कर लिया। पिक करते ही एजेंट अड़तीस बोला, गुड इवनिंग सर। ऋषभ ने भी रिप्लाई दिया और बोला, क्या अपडेट है? एजेंट अड़तीस एक डेविल स्माइल के साथ बोला, सर जैसा आपने बोला था बिल्कुल वैसा ही हुआ है। मैंने उसे बहुत टॉर्चर किया पर उसने अभी तक कुछ नहीं बका कि वो आप लोगों के पीछे क्यों पड़ा है। ऋषभ ने हम में जवाब दिया और बोला, टॉर्चर देना जारी रखो, कल मैं टाइम निकल कर आता हूँ। एजेंट अड़तीस बोला, जी बोस, जैसा आप बोले वैसे ही होगा। ऋषभ ने थोड़ी देर और बात की, फिर फोन काट सामने देखने लगा। इस वक्त ऋषभ को देखकर ऐसा लग रहा था उसके दिमाग में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, पर उसको देखकर पता लगाना मुश्किल है कि क्या उसके दिमाग में चल रहा है। थोड़ी देर वैसे ही रहने के बाद ऋषभ ने एक गहरी सांस ली और वापस अपने रूम के लिए निकल गया। जब वो रूम में पहुंचा तो देखा माही अभी भी बैठकर बुक पढ़ रही है। ऋषभ माही के पास गया और घूरते हुए बोला, स्वीटहार्ट मैंने बोला था न दो जाना और तुम अभी तक बुक पढ़ रही हो। माही अपनी बुक पढ़ना छोड़ बोली, आपका काम हो गया? ऋषभ बोला, हाँ मेरा तो हो गया, पहले ये बताओ तुम अभी तक सोई क्यों नहीं? माही बोली, मैं आपका ही वेट कर रही थी। ऋषभ बोला, मेरा पर क्यों? माही बुक को साइड करते हुए बोली, आप मुझे इस बारे में कब बताने वाले हैं कि आपने किसी को किडनैप किया है और कुछ उगलवाना चाहते हो? ऋषभ माही की बात सुन हैरान हो बोला, तुम्हें कैसे सब पता? उसके दिमाग में ये ख्याल आया कि माही उठकर उसके पास आई होंगी। ऋषभ उसे गुस्सा करते हुए बोला, मेरे मना करने के बावजूद भी तुम बेड से उठी क्यों? माही बोली, पर मैं तो बेड से नहीं उठी। ऋषभ बोला, अगर तुम उठी नहीं तो तुम्हें मेरी सारी बातें कैसे पता जो बातें मेरे और एजेंट अड़तीस के बीच हुई थी। माही अपने दोनों हाथ फोल्ड करते हुए बोली, जनाब अब भूल रहे हैं, मैं एक हैकर भी हूँ। ऋषभ जो कब से कंफ्यूज था उसकी सारी कंफ्यूजन दूर हो गई। वो माही को थोड़ा गुस्सा करते हुए बोला, तुमने मेरा फ़ोन टैप क्यों किया? तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? माही भी बड़े एटीट्यूड में बोली, अपने मुझसे ये बात छुपाई थी तो मैं क्या करती, मेरे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए मैंने आपका फ़ोन टैप कर लिया। ऋषभ को समझ आ गया था अगर वो ज़्यादा गुस्सा करेगा तो माही भी भड़क जाएगी, इसलिए उसने मैटर को शांति से निपटाने का सोचा और वो माही के बगल में आ बैठ गया और बड़े प्यार से बोला, स्वीट हार्ट, मैं जो भी कर रहा हूँ अपनों के लिए ही कर रहा हूँ और मैं तुमको इन सब चीज़ों से दूर रखना चाहता था, इसलिए मैंने तुम्हें कुछ नहीं बताया था। माही भी ऋषभ के शांति से बात करने से शांत हुई और बोली, मुझे पता है आप सब कुछ हमरे भले के लिए ही कर रहे हैं, पर अगर आपको कुछ करना है तो मुझे एटलीस्ट बता तो सकते थे न कि आप ये करने जा रहे हैं। ऋषभ शांत से ही बोला, ठीक है बाबा, मेरी ही गलती थी, अब से मैं कुछ भी करने जाऊंगा तो तुम्हें बताकर जाऊंगा। माही ऋषभ के बालों में हाथ फेरते हुए बोली, ये हुई न बात। फिर ऋषभ ने माही के साथ थोड़ा मजाक मस्ती किया और उसे एजेंट अड़तीस को क्या मिशन दिया है वो भी जानकारी दे दी। सब कुछ जानने के बाद माही ऋषभ से बोली, आप अपना ध्यान रखना, अगर आपको एक खरोच भी आई न तो आप तो समझो गए और खरोच देना वाले का आखिरी दिन होगा। ऋषभ माही की बात सुन जोर से हंस दिया और बोला, ठीक है मेरी शेरनी, अब सो जाओ वरना बेबी को दिक्कत होगी। माही ऋषभ की बात सुन बोली, आपको मेरी बिल्कुल भी परवाह नहीं है, सब परवाह सब केयर सिर्फ इस बच्चे के लिए जो अभी इस दुनिया में आया भी नहीं है। माही अपने पेट पर हाथ रखते हुए बोली, देख रहा है छोटू, तेरे पापा मेरे से बिल्कुल प्यार नहीं करते, सब कुछ बस तेरे लिए। ऋषभ माही की नौटंकी देख बोला, ओ मैडम जी अब न ये नौटंकी बंद करो वरना मैं कैसे प्यार करता हूँ दिखाऊंगा। माही ऋषभ को घूर बोली, इस वक्त प्यार आप कैसे कर सकते हैं, आपको पता नहीं मैं प्रेग्नेंट हूँ। ऋषभ बोला, स्वीटहार्ट मैं अच्छे से जानता हूँ इस वक्त वो सब नहीं कर सकते, पर किस करने में क्या दिक्कत है। और ऋषभ ने एक आंख मार दी। माही ऋषभ के ठरकपन से अच्छे से वाकिफ थी, इसलिए उसने बात को घुमाते हुए बोला, मुझे बहुत नींद आ रही। फिर एक उबासी लेते हुए बोली, मैं सोने जा रही हूँ, गुड नाइट। इतना बोल के वो बेड पर लेट गई और ब्लैंकेट ओढ़ लिया। उसकी हरकतें देख ऋषभ को समझ आ गया वो उसे बचने के लिए ये सब कर रही है। वो बोला, हाँ मुझे भी नींद आ रही है। इतना बोल के वो एक झटके से आवनी के बगल में खुद कर लेट गया और लाइट्स बंद कर माही को कसकर पकड़ अपनी तरफ खींच लिया। माही ने ऋषभ के चंगुल से छूटने की कोशिश करने लगी। वो बोली, क्या कर रहे हैं आप, मुझे सोना है, नींद आ रही है। ऋषभ माही के कानों पर किस करते हुए बोला, स्वीटहार्ट मैं भी तो सो ही रहा हूँ, अब ज़्यादा बोला न तो अभी बस पकड़ा है, आगे भी बहुत कुछ कर सकता है। माही और कुछ का मतलब अच्छे से समझ गई। वो फट से अपनी आंखें बंद कर सोने का नाटक करने लगी। ऋषभ उसको नाटक करता देख एक स्माइल कर दिया और वो भी उसे पकड़कर चुपचाप सो गया। नेक्स्ट मॉर्निंग ऋषभ रोजाना की तरह आज भी जल्दी उठकर जिम चला गया। उसके जिम जाने के बाद माही भी आज जल्दी उठ गई। उसने थोड़ा सा इधर उधर देखने लगी कि कहीं ऋषभ है तो नहीं। वो जल्दी से उठी और फ्रेश होने चली गई।
ऋषभ जब एक घंटे बाद वापस कमरे में आया तो देखा माही गायब है। उसे लगा माही कहीं घूमने चली गई। तभी उसे बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आई। वो समझ गया कि माही ही होगी। ऋषभ वापस बाहर जाने को हुआ तभी उसका फ़ोन बजा। उसने फ़ोन अपनी पॉकेट से निकाला और देखा तो फ़ोन एजेंट अड़तीस का था। उसने फ़ोन पिक कर कान पे लगा बोला, हेलो। उधर से एजेंट अड़तीस की बहुत ही डरी हुई आवाज़ आई, सर प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, वो लोग मुझे मरने वाले हैं। ऋषभ एजेंट अड़तीस को इतना डरा सुन बोला, तुम्हें किससे डर लगने लगा और कौन तुमको मार देगा? पर एजेंट अड़तीस को ऋषभ की बातें सुनाई कहा दे रही रही, वो तो बस मुझे बच्चा लो बच्चा लो बोले जा रहा था। तभी एक जोरदार आवाज़ के साथ फ़ोन काट गया। जोरदार आवाज़ की वजह से ऋषभ ने फ़ोन अपने कान से दूर कर लिया। ऋषभ फिर दोबारा फ़ोन अपने कान पर लगते हुए बोला, हेलो अड़तीस हेलो। पर उधर से कोई जवाब नहीं आ रहा था। ऋषभ ने फ़ोन खोला तो फ़ोन कट चुका था। उसने दोबारा एजेंट अड़तीस को फ़ोन लगाया पर कई बार ट्राई करने के बाद भी एजेंट अड़तीस का फ़ोन नहीं लगा। ऋषभ को अब बहुत गुस्सा आ रहा था कि एजेंट अड़तीस जैसे किलर मशीन को कौन छू सकता है। ऋषभ को कुछ समझ नहीं आ रहा था। तभी उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा। ऋषभ अचानक से हाथ रखने से डर गया और पीछे मुड़ के देखा तो माही नहा धो बाहर आ गई थी। ऋषभ अपनी परेशानी छुपाते हुए बोला, स्वीटहार्ट तुम आ गई, बड़ा लेट लगा दिया, मैं कब से तुम्हारे आने का वेट कर रहा था। माही बोली, मैं तो कब की नहाकर बाहर आ चुकी थी और आपके परेशान चेहरे को पढ़ने की कोशिश कर रही थी। ऋषभ एक्टिंग करते हुए बोला, परेशान वो भी मैं, मुझे तो कुछ नहीं हुआ है। माही बोली, एक्टिंग अच्छी कर लेते हो पर मैं आपको जानती हूँ, अब जब परेशान होते हो तो आप अलग ही तरह से बिहेव करते हैं। ऋषभ बोला, मैं अभी परेशान नहीं हूँ, बस थोड़ी फिक्र हो रही थी एजेंट अड़तीस की। माही एजेंट अड़तीस का नाम सुन बोली, क्या हुए उसे, वो तो आपका काम कर रहा था ना। ऋषभ बोला, हाँ वो मेरा काम तो कर रहा था पर पता नहीं उसे क्या हुए कि अचानक से उसका फ़ोन कट गया। माही बोली, फ़ोन काटने से पहले क्या बात हुई आप दोनों की? ऋषभ बोला, बातें तो कुछ भी नहीं हुई, वो बस बोले जा रहा था कि मुझे बच्चा लो मुझे बच्चा लो। माही थोड़ा सोचते हुए बोली, फिर आगे क्या करना है, आपने उसे जो काम दिया है शायद उसी के वजह से उसकी जान गई है। ऋषभ बोला, हो सकता है पर इसमें भी कोई कंफर्मेशन नहीं है कि यही रीज़न होगा। ऋषभ फिर थोड़ा सोचते हुए बोला, स्वीटहार्ट क्या तुम उसके फ़ोन की लास्ट लोकेशन निकाल सकती हो? माही एटीट्यूड से बोली, ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। ऋषभ अनअम्यूज्ड उसे देख बोला, हाँ पता है, अब जल्दी पता करो। माही ने हाँ में सर हिलाया और ड्रेसिंग रूम में जाके एक सूट पहन बाहर आए और अपना लैपटॉप लेकर बैठ गई। माही अपने काम में बीजी थी, वही ऋषभ सब भूल भाल के माही को देखने में बीजी था। माही भले अपना काम कर रही थी पर उसे ऋषभ की सारी हरकतों के बारे में पता चल रहा था। वो बोली, अगर आपका ताड़ना हो गया हो तो इस लोकेशन पर जल्दी पहुंचो।
ऋषभ माही के बोलने से सकपका गया और अपनी नज़रें चुराने लगा। माही उसे ऐसा करता देख हंसने लगी और बोली, आप तो ऐसे नज़रें चुरा रहे हो जैसे आप अपनी बीवी को नहीं किसी और को देख रहे हो। माही की बात सुन ऋषभ को कॉन्फिडेंस आया और बोला, हाँ तुम सही बोल रही हो, मैं किसी और को थोड़ी ना, मैं तो बस अपनी बीवी को देख रहा हूँ। माही बोली, हाँ बाबा हाँ, अब आप जल्दी से लास्ट लोकेशन पर पहुँचेंगे। ऋषभ को याद आया कि उसे तो एजेंट अड़तीस के पास जाना है। वो बोला, अच्छा ठीक है मैं जा रहा हूँ, तुम उसकी लोकेशन मेरे फ़ोन पर सेंड कर दो। ऋषभ इतना बोलते हुए रूम से बाहर निकल गया। रूम से बाहर जाते ही उसने अक्षत को फ़ोन लगाया। अक्षत जो अभी तक खराटे ले रहा था वो फ़ोन की आवाज़ सुन अपनी आधी खुली आंख से फ़ोन पिक किया और हेलो बोला। ऋषभ उसकी आलसी आवाज़ सुन समझ गया कि वो अभी सो रहा है, पर इस वक्त सोने का सही वक्त नहीं था, इसलिए ऋषभ बोला, भाई जल्दी से हेलीपैड पर मिल, एक इमरजेंसी है। अक्षत जो अभी असली हालत में था इमरजेंसी सुन एकदम एक्टिव मोड में आ गया और बोला, भाई बस पाँच मिनट में आया। इतना बोल के वो बेड से खुदते फांते उठा और वॉशरूम में चला गया। थोड़ी देर बाद ऋषभ अपनी बॉडीगार्ड के साथ हेलीपैड पर अक्षत का वेट कर रहा था। वो बार बार अपनी घड़ी देख रहा था, तभी सामने से अक्षत टी शर्ट पहनता हुआ आ रहा था। ऋषभ उसे देख बोला, पाँच मिनट बोला था, दस मिनट लगा दिए। अक्षत कान पकड़ते हुए बोला, सॉरी भाई, चल अब जल्दी चलते हैं। ऋषभ ने हाँ में सर हिलिया और ऋषभ अक्षत एक चौपर में बाकी बॉडीगार्ड कई और हेलीकॉप्टर में ऋषभ के पीछे चले लगे। हेलीकॉप्टर में ऋषभ लोकेशन चेक कर रहा था, वही अक्षत अपने कपड़े पहने में बिजी था। वो पहनते हुए बोला, ऋषु ऐसी कौन सी इमरजेंसी आ गई थी जो तू इतनी शुभ शुभ मुझे जगाने लगा? ऋषभ अक्षत की तरफ देख बोला, इतनी शुभ पता भी है अभी क्या टाइम हो रहा है? शुभ के सात बज रहे हैं जनाब, और आप बोल रहे हैं आपकी शुभ ही नहीं हुई थी। अक्षत बोला, अच्छा ठीक है भाई, जो भी हो ये तो बता क्या हुए था जो तू इतनी शुभ शुभ मुझे जगाने लगा। ऋषभ अपना मोबाइल फ़ोन बंद करते हुए बोला, एजेंट अड़तीस को किसी ने मार डाला है। अक्षत बात सुन एकदम शोक हो गया। वो बोला, क्या? ऋषभ बोला बोला इतना शोक मत हो, वो भी इंसान ही है, उसे भी मारा जा सकता है। अक्षत बोला, ऋषु पर वो कोई नॉर्मल इंसान नहीं है जिसे कोई भी मार दे, वो एक किलिना मशीन की तरह है, वो अकेला हजारों पे भारी है। ऋषभ बोला, भाई मैं जानता हूँ जो तू बोल रहा है वो तो है, पर यही बात मेरे को भी खटक रही है कि उसे कोई कैसे मार सकता है। अक्षत थोड़ा सोचते हुए बोला, भाई क्या हो सकता है कि ये कोई ट्रैप हो हमारे लिए? ऋषभ सारी कड़ियाँ जोड़ते हुए बोला, भाई ये हो सकता है, क्या पता ये कोई ट्रैप हो हमारे लिए। अक्षत बोला, अगर ये कोई ट्रैप हुआ तो हम पक्का इसमें बहुत बुरी तरह से फंस जाएंगे, और तो और इस वक्त हमारे पास सिर्फ हमारी स्वात टीम है बच्ची है, क्योंकि तूने सारे बॉडीगार्ड को ट्रेनिंग के लिए भेज दिया है। ऋषभ हाँ में सर हिलाते हुए बोला, एक काम कर, स्वात टीम को इन्फॉर्म कर दे कि वो लोग भी उस लोकेशन पर पहुँचे, और हाँ ध्यान रखे कि उन्हें कोई पहचान ना पाए, सभी घर के कपड़ों में आएंगे।
अक्षत ने हाँ में सर हिलाया और स्वात टीम के हेड को फ़ोन मिला, सब समझा दिया, फिर वापस फ़ोन रख ऋषभ को देख पूछा, ऋषभ पता चला कि हमारे बीच रहकर कौन हमसे गद्दारी कर रहा है? ये बात तो ऋषभ के दिमाग से ही निकल गई। उसने तुरंत अपना लैपटॉप निकाला और सर्वर से कनेक्ट कर शिवा को फ़ोन लगाया। कई बार फ़ोन लगाने के बाद भी जब शिवा ने फ़ोन नहीं उठा तो ऋषभ को समझ आ गया कि शिवा के साथ भी कुछ हो गया है। कोष्टक। ऋषभ को समझ नहीं आ रहा था कि उसकी ताकत काम कैसे होती जा रही है। दिन प्रतिदिन दिल्ली उसके एक आदमी की मौत हो रही, आज एजेंट अड़तीस भी गया और शिवा का भी फ़ोन नहीं लग रहा है। ऋषभ अक्षत को देख बोला, भाई तुझे कुछ गड़बड़ नहीं लग रही है आजकल? अक्षत बोला, कैसी गड़बड़ ऋषु? ऋषभ थोड़ा सोचते हुए बोला, भाई एक बार सोच के देख, हम जिस हिसाब से ताकतवर थे अब हमारी ताकत धीरे धीरे काम होती जा रही है। पहले जिस हिसाब से सारे गुंडे वगैरह हमसे डरते थे अब हमसे कोई डरता ही नहीं है। अक्षत बोला, ये तो बात है, कहीं तो कुछ बात हमसे छूट रही है जिसकी वजह से हमारे साथ ऐसा हो रहा है। ऋषभ हाँ में सर हिलाते हुए बोला, भाई मुझे कुछ ना कुछ करना होगा, मुझे ये पता लगाना होगा कि हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। अक्षत बोला, भाई ठीक है पता लगा, बट मुझे भी बता दियो कि कैसे पता लगा रहा है, कि कभी मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं भी वैसे ही पता लगाऊंगा। ऋषभ को इस बार अक्षत की बात पर थोड़ा सा कुछ अजीब लगा। वो बोला, ठीक है भाई मैं बता दूंगा। फिर दोनों अपना अपना काम करने लगे। ऋषभ अपने ऑफिस का अपडेट चेक करने लगा, वही अक्षत किसी को मैसेज करने लगा। थोड़ी देर बाद उनका हेलीकॉप्टर एजेंट अड़तीस के लास्ट लोकेशन पर लैंड हुआ। ऋषभ और अक्षत दोनों नीचे उतरे, उनके साथ उनके बॉडीगार्ड भी थे। ये लोकेशन पूरी जंगलों के बीच में थी, इसलिए यहाँ पर घर के भैंस में आओ या यूनिफॉर्म में बात एक ही है। ऋषभ अक्षत से बोला, पता करो कि बाकी लोग कहाँ है। अक्षत ने ओके बोला और स्वात टीम के मेंबर को फ़ोन कर दिया। एक दो रिंग के बाद फ़ोन पिक हुआ। अक्षत ने थोड़ी देर उससे बात की, फिर फ़ोन काट ऋषभ से बोला, ऋषु वो लोग हमारे आसपास ही है। ऋषभ ने हमें सर हिलाया और आपने बॉडीगार्ड से बोला, ढूंढो आसपास एजेंट अड़तीस तक ले जाने का कोई सबूत मिलता है क्या? सभी बॉडीगार्ड अपने काम पर लग गए। ऋषभ उनको काम करते देख सोचा, खड़े रहने से अच्छा है मैं भी ढूंढाऊं। ऋषभ भी इधर उधर ढूंढने लगा, अक्षत भी उसके पीछे पीछे ढूंढने की एक्टिंग करने लगा। ऋषभ को आज अक्षत के बिहेवियर में कुछ अजीब लग रहा था, पर उसने कुछ बोला नहीं और अपना काम करता रहा। ऋषभ थोड़ी देर ढूंढने के बाद थक चुका था, पर जैसे ही वो वापस मुड़ने को हुए उसे जमीन में एक लोगो दिखाई दिया। ऋषभ झुका और उस जगह को साफ कर उस लोगो को सही से देखने लगा, पर जैसे उस ढक्कन से मिट्टी हटाई और लोगो देखा, ऋषभ हाका बका रह गया, क्योंकि ये आरके का लोगो था। ऋषभ को समझ नहीं आ रहा था कि यहाँ उसकी कंपनी का लोगो कैसे। उसने अक्षत को देखा तो वो पीछे नहीं था और आपने आसपास देखा तो उसके बॉडीगार्ड भी नहीं दिखाई दे रहे थे।
ऋषभ को बहुत ही अजीब लग रहा था। उसने अपनी पिस्टल निकली और इधर उधर सबको देखने लगा, पर वहां पर कोई भी नहीं था। ऋषभ को कुछ गड़बड़ का एहसास हो रहा था। वो वापस अपने चौपर की तरफ दौड़कर जाने ही वाला था, तभी उस ढक्कन से एक जोरदार चीख की आवाज़ आई। ऋषभ इस आवाज़ को अच्छे से पहचानता था। ये आवाज़ किसी और की नहीं, अक्षत की थी। वो जल्दी से उस ढक्कन के पास गया और बहुत मुश्किल से उसे खोला, पर अंदर सिर्फ अंधेर के अलावा उसे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अंदर जाए या यहीं से वापस चला जाए। बहुत देर सोचने के बाद उसने सोचा स्वाट टीम से क्यों ना हेल्प ली जाए। उसने अपनी स्वाट टीम के मेंबर को फ़ोन किया, पर किसी ने ऋषभ का फ़ोन पिक नहीं किया। ऋषभ उठा और जाने के लिए पीछे मुड़ा ही था कि अचानक से अक्षत उसके सामने आ गया। ऋषभ अचानक से आने की वजह से डर गया और उसका पैर फिसल गया और वो सीधा उस गड्ढे में गिर गया। ऋषभ ने अपना हाथ बढ़ाकर अक्षत को पकड़ने की कोशिश भी की, पर वो नाकामयाब रहा। विवन पीछे हट गया और ऋषभ सीधा गड्ढे के अंदर चला गया। ऋषभ सीधा जा एक पत्थर से ताकरिया और बेहोश हो गया। ऊपर अक्षत को गिरता देख एक डेविल स्माइल पास कर दिया। वो उसे देख ही रहा था कि बगल तभी उसके हाथ में किसी ने हाथ रख दिया। अक्षत ने अपने हाथ की तरफ देख उस लड़की को देखा और डेविल स्माइल पास कर बोला, जो तुम चाहती थी अब वो हो रहा है। वो लड़की एक कुटिल मुस्कान के साथ बोली, अभी नहीं, अभी तो और भी बहुत कुछ है। अक्षत ने हाँ में सिर हिलिया और बोला, तो अभी वापस चले या ऋषभ का स्वागत करने चले? वो लड़की बोली, नहीं अभी वापस चले गए, इसको तो बाद में देखेंगे। विवन ने हाँ में सिर हिलाया और फोन निकाल चौपा बुलाया और वो दोनों बैठकर निकल गए। वही गधे में ऋषभ बेहोश बड़ा था। तभी दो माइनस तीन लोग उसके पास आए और उसे उठाकर अंदर ले गए। ऋषभ बेहोश होने भी उसे फील हो रहा था कि उसे उठाकर कहीं ले जाया जा रहा है। चौपर में अक्षत उस लड़के के साथ बैठा हुए था और एकटक उसे देखता जा रहा था। अक्षत बोला, तुम इतनी खूबसूरत हो, कहीं मेरी नज़र ना लग जाए। वो लड़की अक्षत को देख बोली, ये सब बकवास बंद करो और आगे क्या करना है सोचो। अक्षत ने हम में सिर हिलिया और अपने मोबाइल में काम करने लगा। दो दिन बाद अंधेरे कमरे में ऋषभ को एक चेयर से बांधकर रखा हुआ था। वो अभी तक होश में नहीं आया था। उसका इलाज कुछ डॉक्टर कर रहे थे। तभी ऋषभ को हल्का हल्का होश आया। उसको होश में आता देख सभी डॉक्टर साइड हो गए, क्योंकि सभी डॉक्टर को ये पता था कि ये आम सा दिखने वाला लड़का है, आँख है और आँख का नाम है काफ़ी था किसी के अंदर खौफ पैदा करने के लिए। ऋषभ ने धीरे धीरे अपनी आंखें खोली और अपने चारों तरफ देखने लगा, पर उसे समझ नहीं आ रहा था वो अभी है कहा। तभी उसके सिर में एक जोरदार दर्द हुए। वो जोर से चिल्लाया, वह अक्षत। अक्षत का नाम लेते ही उसके साथ दो दिन पहले जो जो हुआ था उसे सब याद आने लगा। याद आते ही उसकी आंखें गुस्से से एकदम लाल हो गई और वो वहां खड़े डॉक्टर से बोला, अक्षत कहाँ है?
ऋषभ को सब समझ आ गया था कि आज तक उसके साथ जो कुछ भी हो रहा था उसके पीछे कौन था, पर उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि अक्षत ने ये सब क्यों किया। ऋषभ की बात का जवाब एक सीनियर डॉक्टर ने दिया, सर वो आते ही होंगे। ऋषभ को उस डॉक्टर की आवाज़ कुछ जानी पहचानी लग रही थी। उसने ध्यान से उस ध्यान से देखा तो उसे याद आया, ये तो वही डॉक्टर है जो ऋषभ के हॉस्पिटल में काम करते हैं। ऋषभ उस डॉक्टर का नाम याद करते हुए बोला, डॉक्टर मेहरा आपने मुझे ऐसे क्यों बांध रखा है, मुझे खोलो। डॉक्टर मेहरा बोले, सर मुझे माफ़ कर दीजिएगा, पर बॉस का ऑर्डर है आपको ऐसे बांध के रखने का। ऋषभ इस बात पर थोड़ा सख्त लहजे में बोला, कौन है तुम्हारा बॉस? डॉक्टर कुछ बोल पता कि उससे पहले उस रूम का दरवाज़ा खुला। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुन सभी डॉक्टर सर नीचे कर खड़े हो गए। वहीं ऋषभ उस दरवाजे को देखने की कोशिश कर रहा था कि आखिर कौन है, पर रोशनी ज़्यादा होने की वजह से उसे कुछ अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा था। रोशनी की वजह से उसकी आंखें अपने आप ही बंद हो गई। तभी उसके कान में डॉक्टर की आवाज़ पड़ी, गुड मॉर्निंग बॉस। ये सुनते ही ऋषभ ने अपनी आंखें खोली और सामने का नज़ारा देख उसे 440 वोल्ट का झटका लगा, क्योंकि सामने कोई और नहीं अक्षत दोनों जेब में हाथ डाल खड़ा था और ऋषभ को देख स्माइल कर रहा था। ऋषभ को समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। वो अक्षत से बोला, भाई ये सब क्या है और मुझे ऐसे बांध कर क्यों रखा है? अक्षत ने ऋषभ की बात का कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि और बड़ी स्माइल उसके चेहरे पर आ गई। ऋषभ उसे कुछ न बोलता देख इरिटेट हो रहा था। वो बोला, भाई ये स्माइल क्यों कर रहा है और कुछ बातें गा कि यहाँ हो क्या रहा है? अक्षत स्माइल करना छोड़ बोला, ऋषु तुझे अभी तक कुछ समझ नहीं आया कि यहाँ हो क्या रहा है, चल मैं ही समझा देता हूँ वो क्या है न, अब से इन सब का बॉस मैं हूँ और तेरी जितनी भी पैसा पावर ताकत है अब सब मेरा है। ऋषभ को समझ आ गया था कि उसके बीच में कौन गद्दार है। वो ये भी जानता था कि ये सब अक्षत के बस की नहीं, इसलिए उसने और जानकारी निकलवाने के लिए अक्षत को उकसाने लगा। वो अक्षत की बात सुन हंसने लगा, भाई ये क्या मजाक कर रहा है, तुझे पता है न मेरे बिना तू मेरा कुछ मेरी कोई चीज़ नहीं ले सकता। अक्षत ऋषभ की बात पर हंसने लगा और बोला, ऋषु तू कितना नादान है न, तभी सब तुझे चुना लगाते हैं। तूने सही कहा, मैं बिना त कोई चीज़ नहीं ले सकता, पर एक तरीका है जिससे मैं तेरा सब कुछ ले सकता है। ऋषभ बोला, ऐसा क्या है जो मुझे भी नहीं पता? अक्षत एक डेविल स्माइल के साथ बोला, ऋषु मैं एक चीज़ बताना भूल गया, तेरा सब कुछ तो मेरा ही है, पर एक और चीज़ मेरी है, वो है तेरी बीवी। माही का जीकर सुन ऋषभ गुस्से से लाल हो गया। वो बोला, तुझे जो चाहिए ले ले, पर माही को देखने के बारे में सोचियो भी मत। ऋषभ की बात सुन अक्षत जोर जोर से हंसने लगा। थोड़ी देर हंसने के बाद वो एकदम शांत हुआ और बोला, ऋषु जिसके लिए तू सब कुछ कुर्बान करने को रेडी है ना, वो ऑलरेडी मेरी ही है। इतना बोल के अक्षत ने जोर से आवाज़ लगाई, बेबी। तभी उस कमरे का गेट खुला और एक लड़की फुल लेंथ ब्लू ड्रेस पहन अंदर आई। ऋषभ तो उसे देखते ही पहचान गया था कि ये माही है।
माही सीधा अक्षत के बगल में आके खड़ी हो गई और उसके हाथ में हाथ डाल ऋषभ से बोली, हेलो पाती देव, कैसे हो, कोई तकलीफ तो नहीं हुई न यहाँ? ऋषभ को समझ नहीं आ रहा था कि उसे साथ ये सब क्या हो रहा था। इस वक्त वो अंदर तक टूट चुका था, फिर भी वो किसी तरह अपने आप को संभाले हुआ था। अक्षत ऋषभ की हालत देख बोला, ऋषु इतना दिमाग पे जोर मत डाल, मैं तुझे सब कुछ बताता हूँ। अक्षत बोलना शुरू किया, ऋषु तेरे साथ जो कुछ भी हुआ है पिछले कुछ महीनों में सब कुछ प्लेन था, यहाँ तक कि तेरी माही से पहली मुलाकात से प्रेग्नेंट तक सब कुछ मेरा और माही का प्लेन था। ऋषभ सब कुछ पहले ही समझ रहा था कि उसके साथ जो कुछ भी हो रहा है उन सब के पीछे उसके अपनों का हाथ है। उसे सिर्फ दुख तो इस बात का था कि जिस पे वो जान से ज़्यादा भरोसा करता था उसी ने उसके पीठ में छुरा घोपा और जिसको वो अपनी जिंदगी मानता था उसने तो उससे कभी प्यार ही नहीं किया। ऋषभ को अपनी किस्मत पर रोना और हंसी दोनों आ रही थी। ये सब सोचकर उसकी आंखें नम हो गई थी। ऋषभ माही को देख अपनी नम आंखों के साथ बोला, स्वीटहार्ट क्या तुमने मुझसे कभी प्यार नहीं किया? और ये बच्चा इतना बोलते हुए ऋषभ चुप हो गया, उससे आगे बोला नहीं गया। माही एक डेविल स्माइल के साथ बोली, तुमसे प्यार। इतना बोल के वो अक्षत की तरफ देखी और उसकी टाई पकड़ नीचे किया और उसके लिप्स पर अपने लिप्स रख दिए। अक्षत भी उसे कसकर जकर किस करने लगा। ऋषभ माही को ऐसी हरकतें देख अपनी आंखें बंद कर ली, क्योंकि उससे ये सब देखा नहीं जा रहा था कि जिससे वो प्यार करता है वो किसी और को किस कर रही है। थोड़ी देर किस करके माही अक्षत से अलग हुई और ऋषभ को देख बोली, ओहो पाती देव, आपने आंखें क्यों बंद कली, इतना अच्छा नज़ारा था। ऋषभ माही की बात सुन आंखें खोला। इस वक्त उसकी आंखें एकदम लाल हो चुकी थी, इसलिए नहीं कि वो गुस्सा था बल्कि इसलिए कि उसे बहुत रोना आ रहा था। माही बोली, पाती देव अब आपको ये तो यकीन हो गया होगा कि मैं आपसे कितना प्यार करती हूँ। स्मर्क और रही बात इस बच्चे की तो इसका असली पिता तू नहीं अक्षत ही है। ऋषभ ये जान थोड़ा हैरान हुआ, वो बोला, पर ये बच्चा अक्षत कैसे, ये कैसे हो सकता है जबकि फिजिकल रिलेशन तो सिर्फ हम दोनों का था। माही एक डेविल स्माइल के साथ बोली, पाती देव आप अभी तक नहीं समझे, हम दोनों तो कभी इंटीमेट हुए ही नहीं। ऋषभ हैरान हो बोला, क्या ये कैसे हो सकता है, मुझे अच्छे से याद है मैं तुम्हारे साथ इंटीमेट हुआ हूँ। माही बोली, पाती देव आप आज तक मुझे सोचकर जब भी इंटीमेट हुए हो नम वो मैं नहीं थी। ऋषभ बोला, फिर वो कौन थी? माही एक डेविल स्माइल के साथ बोली, वो कोमल थी। ऋषभ हैरान हो बोला, क्या ये क्या बकवास कर रही हो, वो कोमल कैसे हो सकती है जबकि मुझे अच्छे से याद है वहाँ सिर्फ हम दोनों हुआ करते थे। माही बोली, सो सेड पाती देव आपको हमेशा यही लगता रहा, पर हम जब भी इंटीमेट होने जाते तो मैं उससे पहले तू जो कुछ भी खाता था ना उसमें मैं ऐसी दवा मिलती थी कि जब भी तेरे मन में इंटीमेट का ख्याल आए तो उस वक्त हर जगह सिर्फ मैं ही दिखूं।
ऋषभ ने ये सब कभी सोचा भी नहीं था। वो बोला, पर कोमल कैसे मान गई इन सब चीज़ों के लिए? वो तो अक्षत से प्यार करती थी। माही ओ हो पाती देव, कोमल ने तो कभी अक्षत से प्यार किया ही नहीं, उसने तो बस मेरे कहने पर सबके सामने प्यार का ढोंग किया और रही बात तुम्हारे साथ इंटीमेट होने की तो उसके बदले में उसे पैसे देती थी। ऋषभ सब कुछ जान उसका मन रोने को कर रहा था, पर उसने बड़ी हिम्मत करके बोला, तुम दोनों ने ये सब क्यों किया? तुम्हें अगर पैसा ताकत चाहिए थी तो बोल देते, मैं खुशी खुशी दे देता। इसका जवाब अक्षत ने दिया, दे तो देता पर वो एक भीख होती और दुनिया वाले यही बोलते न कि मुझे सब कुछ भीख में मिली है, पर अब मैंने सब कुछ छीन लिया। ऋषभ बोला, ठीक है, तुम्हें जो चाहिए था मिल गया ना, अब मेरे साथ क्या करने वाले हो? अक्षत एक डेविल स्माइल के साथ बोला, जो तू सबके साथ करता है। इतना बोल के उसने उसके सर पर गन तान दी और बस शूटे करने वाला था कि माही बोली, ऊपर जाके आपने मोम डैड और बहन को भी ढूंढ लियो, उन्हें भी तेरे पास है भेज रहे हैं। ऋषभ अपने मोम डैड की बात सुन बोला, तुम दोनों उन लोगों को छोड़ दो, उन्होंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, वो लोग तो जानते भी नहीं है कि मैं कैसा हूँ। माही बोली, पाती देव I am sorry, पर वो लोग तो ऑलरेडी ऊपर जा चुके हैं और तुम्हारा वेट कर रहे हैं। ऋषभ माही की बात सुन जो अब तक नरमी से बात कर रहा था वो बौखला गया, वो गुस्से से आग बबूला हो गया, तुम दोनों को मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसका इतना बोलना था कि अक्षत ने उसके गोली चला दी। गोली सीधा उसके दिल पर जाके लगी। गोली मरते वक्त अक्षत बोला, यही मेरी माही रहती है न, अब यही नहीं बच्चा। तीन माइनस चार गोलियां मार के अक्षत माही की तरफ मुदा और उसे लिप टू लिप किस कर बोला, स्वीटहार्ट, आखिरकार इतने दिनों से हम जो चाहते थे वो पूरा हो गया। माही ने हाँ में सर हिलाया और उसे चिपक गई। अक्षत ने धीरे से अपनी गन माही के पेट पर लगाई। माही को कुछ फील हुआ, वो कुछ बोलने ही वाली थी कि अक्षत ने गोली चला दी। माही एक पेट से खून बहने लगा, वो लड़खड़ा नीचे गिर गई। अक्षत एक डेविल स्माइल के साथ बोला, स्वीटहार्ट, तुम सोच रही होंगी कि मैंने तुम्हें क्यों मारा है ना। Open mouth smile, open mouth smile, open mouth smile, open mouth smile, angry angry, क्योंकि तुम उसकी ना हो सकी जिसने तुम्हें जान से ज़्यादा प्यार किया, तो तुम मेरी क्या होती। वो ये बच्चा मेरा था, पर मैं इसमें बिल्कुल भी तुम्हारे गुण नहीं चाहता। माही सब सुन रही थी और तेज तेज अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। इस वक्त उसके आंखों में आंसू थे। वो इस वक्त सिर्फ ऋषभ के बारे में सोच रही थी। उसने मन में बोला, मेरे किए की सजा देने के लिए भगवान शुक्रिया। अक्षत उसको रोता देख उसके आंसू पोंछते हुए बोला, स्वीटहार्ट रो मत, तुमने जो किया है उसी का फल मिल रहा है। माही अक्षत की बात सुन हंसने लगी और अपनी लड़खड़ाए आवाज में बोली, मुँह मुझे तो मी मिल गई, अब तू तुम रेडी हो जा जाओ। इतने बोलते बोलते माही इस दुनिया जो छोड़ चली गई। अक्षत माही की बात सुन भड़क गया और उसको लात मारते हुए बोला, साली मुझे डरती है, अच्छा है मार गई। अक्षत अपनी गन फेंक अपने गॉगल्स लगाते हुए चिल्लाया, गार्ड। सभी गार्ड दौड़कर अक्षत के सामने खड़े हो गए। अक्षत सबको देख बोला, दोनों की लाश को ठिकाने लगा दो और हाँ याद रखना आज से तुम्हारा बॉस मैं हूँ।
सभी ने हाँ में सर हिलाया और अपने काम में लग गए। वही अक्षत सीधा बाहर अपनी कार में बैठ निकल गया। चार साल बाद एक बड़ी सी हवेली के सामने कई सारी लग्जरी गाड़ियां आके रुक। उन गाड़ियों को देख वॉचमैन में फट से गेट खोला और सल्यूट किया। गाड़ी में बैठा आदमी ने कोई रिएक्शन नहीं दिया। ड्राइवर गाड़ी को सीधा हवेली के अंदर ले गया और जाके फ्रंट डोर पर रोक दिया। गाड़ी रुकते ही पीछे गाड़ी में बैठा बॉडीगार्ड नीचे उतरा और उसने बेंटले का बैक डोर खोला। अंदर बैठा अक्षत बड़े ही एटीट्यूड के साथ आपने गोगलेस पहन नीचे उतरा। उसके उतरते ही उसके आसपास के लोगों के पसीने छूटने लगे। अक्षत का ऑरा इतना पावरफुल और डरावना था कि उसके सामने खड़े होने की हिम्मत अच्छे से अच्छे लोग नहीं कर सकते थे। अक्षत नीचे उतर अपने साइड में खड़े बॉडीगार्ड को एक नज़र देख उसके देखने भर से ही उस बॉडीगार्ड की हालत पतली हो गई थी। अक्षत उसकी ऐसी हालत देख उसके चेहरे पर एक डेविल स्माइल आ गई। उसकी डेविल स्माइल देखकर वहां पर सभी लोगों को ये उम्मीद हो गई थी कि अब फिर कुछ ना कुछ होगा। उनका ये सोचने की देर थी कि अक्षत ने अपनी पिस्टल निकाली और उस बॉडीगार्ड के सेंटर में शूट कर दिया। बॉडीगार्ड को गोले लगते ही वो किसी बोरे की तरह नीचे गिर गया। वहीं आसपास लोग ये देखकर थर थर कांप रहे थे। एक दो की तो टॉयलेट भी निकल गई। अक्षत ने पिस्टल के मुंह पर फूका और वापस अपने पीछे रख ली। फिर सामने खड़े बटलर को अपने पास बुलाया। बटलर लड़खड़ते हुए अक्षत के पास आया और हकलाते हुए बोला, या यस ब बॉस। विवन उसे घबराया देख उसके गलों को थप थपते हुए बोला, अबे तू क्यों भरभरा रहा है? इसने कुछ गलती की थी, उसी की सजा मिली है इसे, तू इतना मत घबरा। बटलर ने हाँ में सर हिलाया। अक्षत उसके गालों को जोर से पकड़ दांत पीसते हुए बोला, इसने एक इसने तो एक छोटी सी गलती की थी तब इसे मौत की सजा मिली है, तुझे भी सजा मिल सकती है अगर तूने सही से मेरा काम नहीं किया तो। उस बटलर की तो जान है हलक में आ गई थी। वो हकलाते हुए बोला, बाबा बॉस कोई गलती नहीं होंगी। अक्षत ने उसे एक झटके से छोड़ दिया जिससे वो दो कदम पीछे चला गया। अक्षत उसे बोला, दस मिनट में इस लाशा आता पता भी नहीं लगना चाहिए। उस बटलर ने हाँ में सर हिलिया और जल्दी से उठकर काम पर लग गया। अक्षत उसे देख एक डेविल स्माइल दी और अंदर चले गया। उसके अंदर जाने के बाद सबने एक सुकून की सांस ली। सभी बॉडीगार्ड में से एक बॉडीगार्ड ने धीरे से बोला, इस दरिंदे से बढ़िया हमारे पुराने बॉस थे, काश वो आज हमारे बीच होते तो इसकी इतनी हिम्मत नहीं होती। उसके बगल में खड़े बॉडीगार्ड ने उसकी बात सुन ली। वो बोला, कौन थे तुम्हारे पुराने बॉस? उस बॉडीगार्ड ने बड़े ही ताव के साथ बोला, वो वो थे जिन्होंने कभी गलत काम नहीं, वो वो थे जिन्हें अपने लोगों की कदर करना आता था, वो वो थे जिन्होंने कभी किसी को कम ज़्यादा नहीं समझा, वो वो थे जिन्होंने अपने दम पर दुनिया बदलने की कोशिश की थी। इतना बोलते बोलते उस बॉडीगार्ड की आंखें नम हो गई। वही बगल में खड़ा बॉडीगार्ड बोला, ऐसा कौन था जो इतना पावरफुल होते हुए भी इतना नर्म दिल था? उस बॉडीगार्ड ने अपने आंखों को साफ करते हुए बोला, the mafia kings king R K.
आँख के नम सुन बगल वाले बॉडीगार्ड की आंखें खुली की खुली रह गई। वो बोला, पर वो तो मार चुके हैं न, और तुम्हें पता है न उनकी बात करते ही बॉस को कितना गुस्सा आता है। Read my new novel Tashan e Mohabbat. पहला बॉडीगार्ड हंसते हुए बोला, वो कभी मार नहीं सकता, उसके काम अभी भी पूरे नहीं हुए हैं। मुंबई शहर धारावी। एक लड़का दौड़ता जा रहा था, कभी वो इधर मुड़ता तो कभी वो उधर मुड़ता। आखिरकार वो घर मिल गया। वो जोर जोर से गेट पीट चिल्लाने लगा, भाव भाव जल्दी गेट खोलो। अंदर आराम से मस्त टांगे फैलाकर सो रहे आदमी अपनी हल्की सी आंखें खोल बोला, छोटे जा यहाँ से, अभी मैं सो रहा हूँ। बाहर वाला लड़का चिल्लाया, भाव जल्दी खोल वरना वो मुझे मार देंगे। अंदर सोया आदमी जैसे ही ये सुना एकदम फुर्ती के साथ उठ गेट खोला और उसे अंदर लिया और वापस गेट बंद कर दिया। वो लड़का अंदर आ दीवार का सहारा ले जोर जोर से सांसें लेने लगा और सामने खड़े आदमी से बोला, thanks ऋषभ भाव, आज आपने मदद नहीं की होती तो वो मुझे जान से मार देते। ऋषभ अंदर आया और फ्रिज से पानी की बोतल निकाल उसे देते हुए बोला, हुआ क्या है, वो तेरी जान के पीछे क्यों पड़े हैं? वो लड़का एक सांस में पूरी पानी की बोतल खत्म करते हुए बोला, ऋषभ भाव मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो बस उनकी कंपनी में से जो जहरीली गैस निकल रही है इसके लिए उनसे बात करने गया था, पर उन्होंने मुझे घरे लिया और मेरे पीछे पड़ गए। वो तो अच्छा है मैं किसी तरह वहां से बचकर निकल गया। ऋषभ उसे बैठने का इशारा करते हुए बोला, तुझे दस बार बोला है अकेले ये सब काम मत किया कर, तू अभी बहुत छोटा है, तुझे पता है न। घेरा अपने डोठे सोले दिखाते हुए बोला, भाव ये देख मैं किस जगह से तेरे को बच्चा लगता है, मैं बड़ा हल गया है। ऋषभ जनता था इससे बातों में नहीं जीता जा सकता, इसलिए उसने आगे कुछ नहीं बोला और वापस से अपने बेड पर लेटकर कुछ सोचने लगा। घेरा उसके बगल में बैठते हुए बोला, क्या हुआ भाव, फिर से वो सपने आ रहे हैं? ऋषभ वापस उठ के बैठा और बोला, छोटे मुझे ये समझ नहीं आ रहा, मुझे इतने अजीब से सपने क्यों आते हैं कि मैं लंबी लंबी गाड़ियों में घूम रहा हूँ, मेरी एक बीवी है जो प्रेग्नेंट है, मेरी भी फैमिली है, पर असल में तो ऐसा कुछ है ही नहीं, मैं तो अकेला हूँ। घेरा बोला, भाव कुछ तो ऐसा है जिसकी वजह से तेरे को ये सपने आते हैं। फिर थोड़ा सोचते हुए बोला, एक तरीका है जिससे हमें ये पता लग सकता है कि तुझे ये जो सपने आ रहे हैं इसके पीछे क्या राज है। ऋषभ बोला, ऐसा क्या तरीका है? घेरा अपना काला सही करते हुए बोला, वो सब मुझ पर छोड़ दे, तू बस जल्दी से रेडी हो, हमें कहीं जाना है। ऋषभ बोला, पर जाना कहाँ है? घेरा इरिटेट हो बोला, तू सवाल बहुत पूछता है, जितना बोला उतना कर। ऋषभ हार मान उठा और अपने कपड़े पहनने लगा। उसने जैसे ही अपनी टी शर्ट निकाली उसकी नज़र सामने शीशे पे गई। उसने जैसे ही देखा कि उसके बॉडी में गोलियों के निशान है, अचानक से उसके सर में बहुत तेज दर्द शुरू हो गया। ऋषभ दर्द की वजह से नीचे बैठ गया। घेरा उसके पास आया और उसे हिलाते हुए बोला, भाव क्या हुआ, तू ठीक तो है ना?
ऋषभ ने अपने हाथ से एक टैबलेट की तरफ इशारा किया। घेरा ने जल्दी से वो टैबलेट निकाल कर ऋषभ को खिलाई और पानी पिलाया। टैबलेट खाने के तुरंत बाद ही ऋषभ नॉर्मल हो गया। वो जोर जोर से सांसें लेने लगा। उसकी बॉडी पसीने से भीग चुकी थी। घेरा बोला, भाव तेरे साथ ये क्या होता रहता है और ये तेरे शरीर पर गोलियों के निशान क्या कर रहे हैं? ऋषभ खड़ा होते हुए बोला, छोटे यही तो मुझे भी नहीं पता मेरे साथ ये क्या होता रहता है, मेरे शरीर पर इतनी गोलियों के निशान कहाँ से है, मुझे कुछ भी याद नहीं। ऋषभ को ऐसी हालत में देख घेरा बोला, भाव तू रेडी हो, हम जहाँ चल रहे हैं हमें वहाँ इसका जवाब आसानी से मिल जाएगा। ऋषभ ने हाँ में सर हिलिया और रेडी होने लगा। दोनों रेडी होके छुपते छुपाते धारावी से बाहर निकले। घेरा ने ऑटो रुकवाया और नवी मुंबई चलने को बोला। ऑटो वाले ने मीटर ऑन किया और नवी मुंबई के लिए चल दिया। दिल्ली। अक्षत अंदर आया और हॉल में खड़ा हो बोला, किधर हो मेरी जान? आवाज़ सुन के एक चार साल की क्यूट सी बच्ची दौड़ते हुए आया आई और अक्षत के पैरों से लिपट गई और बोली, पापा आप आ गए, मेरी चॉकलेट कहाँ है? अक्षत नीचे झुका और उस बच्ची को अपनी गोद में उठा लिया और उसके गालों पर किस करते हुए बोला, मैं आपकी चॉकलेट कैसे भूल सकता हूँ। उसने अपने पीछे खड़े बॉडीगार्ड को इशारा किया। वो बॉडीगार्ड एक बड़ा सा चॉकलेट हम पर लगे अक्षत के हाथ में रख दिया। अक्षत उस हम्पेर को ऊपर करते हुए बोला, इतनी चॉकलेट काफ़ी है। उस बच्ची के मुंह में पानी आने लगा। उसने हाँ में सर हिलिया। अक्षत बोला, ये सब जब है आपको मिलेगी जब आप एक किस दोगो। उस बच्ची ने जल्दी से अक्षत के गालों पर किस कर दिया और चॉकलेट लेने के लिए उछलने लगी। अक्षत ने उसे चॉकलेट पकड़ा दिया। चॉकलेट के नैना गोद से उतर गई और सोफे पर जाके अपना हम्प खेलने लगी। तभी पीछे से आ रही अक्षत की वाइफ नायरा बोली, अब भी न उसे क्या क्या खाने को दे देते हैं, वो जो भी जिद करती है आप उसे लाके दे देते हैं। आपको पता है न अगर वो इतनी चॉकलेट खाएगी तो उसके दांत सड़ जाएंगे। अक्षत नायरा को आपके करीब खींच बोला, बीवी तुम किस बात के लिए इतना सोचती हो, नैना को कुछ नहीं होगा। नायरा उसे छूटने की कोशिश करते हुए बोली, आप क्या कर रहे हैं, हम अभी हाल में सब हमें देख रहे हैं। अक्षत बोला, कौन हमें देख रहा है? फिर उसने चारों तरफ अपनी नज़र घुमाई। उसकी नज़र जिससे भी जाके मिली सब वापस से अपना काम करने लगे। अक्षत फिर नायरा को देख बोला, बीवी देखो कोई तो हमें नहीं देख रहा है। नायरा अक्षत के चंगुल से बाहर निकल बोली, कोई का पता नहीं पर आपकी जान जरूर देख रही है। अक्षत नैना को देख बोला, तो देखने दो न, उसे भी तो पता चले कि उसके पापा उसकी मम्मी से कितना प्यार करते हैं। नायरा ब्लश करते हुए बोली, कितने बेशर्म हो, कम से कम बच्ची के सामने तो छोड़ दो। अक्षत नायरा की बात सुन स्माइल कर दिया और एक झटके से उसे अपनी गोद में उठा लिया। नायरा इस एक्शन के लिए रेडी नहीं थी। वो अपनी आंखें बड़ी कर बोली, ये आप क्या कर रहे हैं?
अक्षत बोला, वही जो सब अपनी बीवी के साथ करते हैं। अक्षत नैना की तरफ देख बोला, जान में सही कर रहा हूँ न? नैना जो कब से अपने मम्मी पापा को देख रही थी वो अपने छोटे छोटे हाथों से अंगूठा ऊपर कर, हाँ पापा। अक्षत नैना की बात सुन एक डेविल स्माइल कर नायरा को देख बोला, बीवी अब तो मेरी जान ने भी परमिशन दे दिया तो शुरू करे। नायरा अक्षत की गोद में बिन पानी की मछली की तरह चटपटाते हुए बोली, आपने शुभ शुभ चढ़ा ली है क्या जो ये बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? अक्षत अपनी गर्दन नीचे कर धीरे से बोला, बीवी चढ़ाया तो है पर वो नशा तुम्हारे प्यार का है। नायरा को समझ आ गया था अक्षत अब उसे छोड़ने नहीं वाला, वो भी अब शांत हो गई। अक्षत नैना को देख बोला, जान आप चॉकलेट खाओ, मम्मी पापा अभी आते हैं। नैना ने बड़ी मासूमियत से हाँ में मुंडी हिला दी। अक्षत नायरा को सीधा अपने कमरे में ले गया और ले जाकर आराम से बेड पर बैठा दिया। नायरा जो पहले भी ये सब कर चुकी थी फिर भी उसे डर लग रहा था, उसने अपनी आंखें बंद कर ली। अक्षत उसको देख एक हल्की सी स्माइल कर दिया, फिर नीचे बैठ उसके स्लीपर निकाला और फिर धीरे से उसके गुलाबी नर्म होठों पे आपने सख्त रख दिए और धीरे धीरे उसे सक करने लगा। थोड़ी देर बाद उस कमरे में बस नायरा की सिसकियों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मुंबई, नवी मुंबई। ऋषभ और घेरा का ऑटो एक छोटे से घर के सामने रुका। ऋषभ ऑटो से ही झांक कर बोला, छोटे तुझे पक्का यकीन है न हम जो जानने आए हैं हमें यही से पता चलेगा। इतना बोल के ऋषभ ने अपने बगल में देखा तो घेरा गायब हो गया। वो इधर उधर देखते हुए बोला, छोटे। धीरे ऑटो के पीछे से घूमकर ऋषभ के सामने आ बोला, भाव में यही हूँ और आपकी सब चीज़ों का जवाब यही मिलेगा, अब जल्दी उतरो। ऋषभ ने हाँ में गर्दन हिलाई और ऑटो से उतरा और ऑटो वाले भैया को पैसा दिया। घेरा उसका हाथ पकड़ बोला, चल भाव। ऋषभ उसके साथ साथ अंदर गया। घेरा उस छोटे से घरे के बाहर जा डोर बेल ढूंढने लगा पर उसे कहीं नहीं दिखा। वो ऋषभ से बोला, भाव अपन कैसे बुलाए, यहाँ तो डोर बेल नहीं है। ऋषभ गेट पर लगा हुआ छुरा बजाते हुए बोला, छोटे ये घरे पुराने स्टाइल का है तो इसमें डोर बेल नहीं ये होता है। घेरा में गर्दन हिलाते हुए बोला, फिर थोड़ा जोर से बजा, पता नहीं आवाज गई होंगी कि नहीं। वो दोबारा बजाने ही जा रहा था कि किसी ने गेट खोल दिया। घेरा का सीधा जाके उसकी नाक पर लगा। घेरा ने जल्दी से अपना हाथ पीछे करते हुए बोला, माफ़ी माफ़ी मैडम माफ़ी, आपन बस गेट बजा रहा था। सामने खड़ी लड़की अपनी नाक सहलाते हुए बोली, अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, काम क्या है? ऋषभ कुछ बोलने ही वाला था कि घेरा उसका हाथ पकड़ बोला, आपने को चाचा से मिलने का है। वो लड़की यानी तन्वी बड़ी अजीब सी नज़ारों से उन दोनों को देखते हुए बोली, वो घर पर नहीं है, बाद में आना। इतना बोल के वो गेट बंद करने ही वाली थी कि ऋषभ ने एक हाथ से गेट रोक दिया। तन्वी गुस्से में बोली, एक बार बोला ना वो नहीं है तो फिर ये क्या हरकत है, हाथ हटाओ वरना मैं पुलिस बुलाऊंगी। ऋषभ शांत भाव से बोला, एक बार मेरी बात तो सुन लो। वो लड़की मुंह बना बोली, क्या है बोलो। ऋषभ को उसका रूड बात करना बर्दाश्त नहीं हो रहा था पर फिर भी वो शांत भाव से ही बोला, देखो चाचा से मिलना बहुत जरूरी है, एक जिंदगी और मौत का सवाल है।
तन्वी थोड़ा सोचते हुए बोली, अच्छा ठीक है, पर ज़्यादा देर नहीं। ऋषभ ने हाँ में सर हिलाया, फिर दोनों अंदर चले गए। तन्वी दोनों को लेकर सोफे पर बैठा दिया और बोला, यही इंतजार करो, मैं डैड को बुला कर लती हूँ। ऋषभ ने हम में जवाब दिया और इधर उधर की चीज़ें देखने लगा। तन्वी अपने डैड को बुलाने चली गई। वो सीधा अपने डैड के पास गई। उसके डैड इस वक्त एक किताब पढ़ रहे थे। तन्वी उसके सामने जा बोली, डैड आपसे कुछ लोग मिलने आए हैं। भावेश जी बिना उसकी तरफ देख बोले, बोल दो मुझे उनसे नहीं मिलना। तन्वी बोली, डैड मैंने बोल दिया था, पर उनका कहना है आपसे मिलना बहुत ज़रूरी है, किसी की ज़िंदगी मौत का सवाल है। भावेश जी जो अपनी किताब पढ़ रहे थे वो अपनी बुक बंद कर बोले, चलो फिर देखते हैं क्या बात है। तन्वी आगे आगे और भावेश जी उसके पीछे पीछे चल दिया। तन्वी सीधा उनको हाल में ले गई और ऋषभ की तरफ इशारा करते हुए बोली, डैड यही है। वही भावेश जी ने ऋषभ को पहले ही देख लिया था। वो अपना चश्मा निकाल अपनी आंखों को मालने लगी, जैसे उनको विश्वास नहीं हो रहा था कि ये ऋषभ ही है। वो जल्दी से ऋषभ के पास आए, घुटनों के बाल बैठ हाथ जोड़ माफ़ी मांगते हुए बोले, सर मुझे माफ़ कर दो। इस वक्त उनकी आंखों में पछतावे के आंसू थे। ऋषभ उनको ऐसा बिहेव करता देख थोड़ा हैरान था। वो उनके हाथों को नीचे करते हुए बोला, चाचा ये आप क्या कर रहे, मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हैं? भावेश जी ऋषभ के हाथों को पकड़ते हुए बोले, सर मुझे माफ़ कर दो, मैंने जो किया है मैं जानता हूँ उसकी कोई माफ़ी नहीं, पर मुझे उस वक्त जो सही लगा मैंने वही किया। ऋषभ को कुछ समझ नहीं आ रहा था उसके साथ ये क्या हो रहा था। वही सेम हाल तन्वी और धीरा का भी था। ऋषभ उन्हें उठाकर सोफे पर बैठाते हुए तन्वी को देख बोला, एक गिलास पानी लाओ। तन्वी ने हाँ में सर हिलाया और पानी लेने चली गई। वही ऋषभ भावेश जी को शांत कराते हुए बोला, चाचा पहले आप शांत हो जाओ, फिर बताओ बात क्या है जो आप मुझसे माफ़ी मांग रहे हो। तब तक तन्वी भी पानी लेकर आ चुकी थी। उसने ऋषभ को पानी दिया। ऋषभ ने वो पानी भावेश जी को देते हुए बोला, पहले पानी पियो। भावेश जी ने एक ही सांस में पूरा पानी पी गए, फिर थोड़ा शांत हो बोले, सर मैंने जो भी किया वो उस वक्त करना जरूरी था, सर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। ऋषभ बोला, चाचा पहले तो आप मुझे ये सर बोलना बंद कर रहिए और दूसरी मुझे पूरी बात बताइए, मैं कौन हूँ, आप मुझे कैसे जानते हैं और किस बात की माफ़ी माफ़ रहे हैं। भावेश जी बोला, बेटा मैं तुम्हें जितना जानता हूँ उतना बता सकता हूँ। ऋषभ बोला, ठीक है चाचा आप उतना ही बताइए। भावेश जी ने एक और गिलास पानी पिया और बोलना शुरू किया, बेटा तुम कोई नॉर्मल चोल के लड़के नहीं हो, तुम दुनिया के साथ माफिया वर्ल्ड में राज करने वाले माफिया किंग ऋषभ कुंद्र हो, जिसके नाम से बड़े से बड़ा आदमी डरता था।
पर तुम्हारे अपनों की वजह से तुमने अपना सब कुछ खो दिया। उन्होंने तुम्हें गोलियां भी मार दी थी, पर तुम भगवान की कृपा से बच गए और पता नहीं कैसे मेरे पास पहुंच गए। जब तुम मेरे पास आए तब तुम्हारी हालत बहुत ही नाजुक थी। मैं तुम्हें देखते ही पहचान गया, इसलिए मैंने तुम्हें हॉस्पिटल में एडमिट नहीं कराया। तुम्हारा इलाज मैं घर पर ही करवाने लगा। मैंने तुम्हें अपने पास छुपा कर रखा था, पर तुम्हारे और भी दुश्मन थे। जब उन्हें पता चला तो उन्होंने मुझे जान से मरने की धमकी दी, साथ ही मेरी बच्ची तन्वी का रेप करने की भी धमकियां मिली। मैं बहुत ज़्यादा डर चुका था, इसलिए एक दिन मैंने तुम्हें ले जाके एक सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया। उसके बाद तुम्हारे साथ क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं, ना मैंने कभी पता लगाने की कोशिश की। ऋषभ को सब सुन थोड़ा दुख तो हुआ कि उन्होंने उसे मरने के लिए ऐसे ही छोड़ दिया, पर ऋषभ को ये बात अच्छे से पता थी कि दुनिया में कोई किसी का सगा नहीं है, इसलिए वो एक स्माइल के साथ भावेश जी का हाथ पकड़ बोला, शुक्रिया चाचा, आपने जो किया आज के ज़माने में कोई नहीं करता। भावेश जी हाथ जोड़ बोले, बेटा मुझे इस बात का हमेशा गिल्ट रहेगा कि मैंने तुम्हें मरने के लिए यूं ही छोड़ दिया। ऋषभ उनको बोला, आपने कुछ गलत नहीं किया, आपने जो किया शायद दुनिया का हर एक आदमी उस सिचुएशन में यही करता। भावेश जी को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। ऋषभ खड़ा हुआ और बोला, अच्छा चाचा हम चलते हैं, अपने मेरी बहुत मदद की। भावेश जी ने खड़े होके ऋषभ को गले लगाया और बोले, बेटा तुझे वापस से आर के बनना है, जो तेरा है तुझे वो वापस से हासिल करना है, याद रख तेरे सर पर ऊपर वाले का हाथ है। ऋषभ ने हमें सर हिलिया और बाहर की ओर जाने लगा। भावेश जी उसे जाता देख बोले, बेटा एक बात और, अगर तुझे और जानना है तो तू दिल्ली जा, वहाँ तुझे हर जगह अपने अंश मिल जाएंगे। ऋषभ पीछे मूढ़ा में सर हिलाया और वापस बाहर जाने लगा। उसको जाता देख भावेश जी बोले, आर के is back.